नमस्कार दोस्तों, डिफेंस शो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, एक बहुत ही बड़ा अपडेट निकल कर आ रहा है। पाकिस्तान और रूस के बाद अभी भारत में बने हथियारों का लोहा यूएस भी मान रहा है और अमेरिका का कहना है कि भारत के बनाए हथियार बेहद घातक और उम्दा है और वहीं चीन इस मामले में फिसड्डी है। तो भारत के किस हथियार के बारे में अमेरिका बोल रहा है और पूरी खबर क्या है, यह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, साथ ही लेटेस्ट डिफेंस अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कुछ सालों पहले तक दुनिया में सिर्फ दो तरह के देश होते थे, एक वे जो अमेरिका को सपोर्ट कर सकते थे और दूसरे वे जो रूस के साथ थे। हालांकि कुछ ऐसे देश भी थे जो कि न्यूट्रल रहते थे और इन देशों को ही थर्ड वर्ल्ड कंट्री कहा जाता था और ऐसा माना जाता था कि ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज काफी पिछड़े हुए हैं और काफी गरीब हैं और ऐसा ही एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री था भारत। लेकिन शक्ति का ध्रुवीकरण बदला और पावर शिफ्ट हुई इंडो पैसिफिक रीजन में और एशिया में चीन के अलावा भारत एक ऐसा बड़ा देश बना जो कि पूरी दुनिया की एक्टिविटीज पर प्रभाव डालता है। और अब जाकर हालात ये हैं कि जितनी जरूरत भारत को दूसरे देशों की है, उससे कहीं ज्यादा जरूरत दूसरे देशों को भारत की है, चाहे फिर वो अमेरिका हो या फिर रूस। और इसका कारण भारत की बढ़ती शक्ति है और डिफेंस सेक्टर में भारत जो काम कर रहा है उससे भारत की ताकत बढ़ती जा रही है। हाल ही में पाकिस्तान के राष्ट्रपति ने ब्रह्मोस की ताकत को कबूला था और फिर रूस ने बताया कि किस तरह से भारत एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों के मामले में रूस से भी आगे निकल गया है। और इन दो देशों के बाद एक और देश है जो भारत के हथियारों की क्षमता को मान रहा है और वो है अमेरिका। जी हां दोस्तों, अमेरिका की एक मैगजीन जिसका नाम है Foreign Policy, उसने भारत के मेड इन इंडिया तेजस लड़ाकू विमान पर एक अच्छा खासा आर्टिकल लिखा है और इस आर्टिकल को शीर्षक दिया गया है कि भारत ने तेजस जैसा घातक लड़ाकू विमान आखिर कैसे बना लिया। दोस्तों, इस आर्टिकल में भारत के डिफेंस सेक्टर को लेकर और भी काफी चीजें लिखी गई हैं और अगर आप आर्टिकल पढ़ना चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा, आप जाकर पढ़ सकते हैं। अब बात करी जाए कि तेजस लड़ाकू विमान का कंपैरिजन इस आर्टिकल में चीन के लड़ाकू विमानों से किया गया है और अमेरिका की ओर से यह बताया गया है कि भारत के तेजस लड़ाकू विमान के सामने चीन के लड़ाकू विमान फिसड्डी हैं। अब हालांकि यहां पर एक समय के लिए सबको यह लगेगा कि अमेरिका और चीन तो दोनों आपस में विरोधी हैं, इसलिए अमेरिका ने इस तरह की बात कही है। तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इस आर्टिकल में पॉइंट बाय पॉइंट समझाया गया है कि यह बात किस बेसिस पर कही गई है। अमेरिका ने कहा है कि तेजस एक रिलायबल और हाई परफॉर्मेंस वाला लड़ाकू विमान है in comparison to Chinese fighters और उसके साथ ही तेजस मार्क वन ए की कीमत एफ सिक्सटीन से भी कम है, हालांकि ये चाइनीज फाइटर्स के मुकाबले महंगा है, लेकिन चाइनीज लड़ाकू विमानों का इससे कोई भी मुकाबला नहीं है। इसके अलावा इसमें लगी मिसाइलें भी बेहद घातक हैं। पर अमेरिका ने यह भी कहा है कि भारत भले ही डिफेंस प्रोडक्शन के मामले में काफी पीछे रहा हो, लेकिन भारत अब तेजी से रफ्तार पकड़ रहा है और आने वाले सालों में जिस तरह से भारत सरकार डिफेंस के मामले में आत्मनिर्भर बनने का प्रयास कर रही है, उसे देखते हुए भारत जल्द ही डिफेंस प्रोडक्शन में भी काफी आगे निकलने वाला है। भारत सिर्फ हथियार बना ही नहीं रहा, बल्कि उन्हें दूसरे देशों को एक्सपोर्ट भी कर रहा है और इसी के साथ ही विदेशी कंपनियां भारत में आकर मेक इन इंडिया के तहत मैन्युफैक्चरिंग कर रही हैं। निश्चित रूप से भारत आने वाले समय में आत्मनिर्भर जरूर बनेगा। आपका क्या कहना है इस बारे में कमेंट सेक्शन में बताएं। साथ ही लेटेस्ट डिफेंस अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।